आलू का झुलसा रोग। आलू का झुलसा रोग यह किन किन कारणों से होता है जिससे कि आलू सूख कर मर जाता है और धीरे धीरे जो झुलसा रोग पूरे खेतों में तब्दील होकर यह पूरी फसलों को बर्बाद कर देता है। तो आज जानेंगे कि यह किन किन कारणों से होता है। इससे पहले मैंने एक और वीडियो आलू का झुलसा रोग के लक्षण और उसके उपाय बताया था, जिसमें अगेती और पछेती झुलसा रोग के बारे में बताया था और उसका लक्षण और उसका हम कैसे रोकथाम करें उसका भी जानकारी दिए थे। तो किसान भाइयों, आज फिर से आलू का झुलसा रोग का वीडियो बनाने का कारण है कि अच्छी पौधा सूख कर मर रहे हैं, जिसमें आपकी जड़ें भी स्वस्थ है, साथ में आपकी पत्तियां भी स्वस्थ हैं और अधिकतर यह रोग बहुत से खेतों पर आलू का झुलसा की समस्या देखने को मिल रही है। तो यही वजह से आज यह वीडियो बनाने का कारण बना। तो किसान भाइयों, आज जानेंगे कि आलू का झुलसा रोग किन किन कारणों से होता है और आलू सूख कर मर जाता है। तो पहला कारण है कि अत्यधिक किसान भाई रासायनिक उर्वरक का प्रयोग करना। दूसरा कारण है कि मौसम का परिवर्तन होना। तीसरा कारण है कि बैक्टीरियल और फंगस का अधिक प्रकोप होना। तो किसान भाइयों, पहला कारण जानेंगे कि अधिकतर रासायनिक उर्वरक का प्रयोग करते हैं तो हमारे फसलों पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो किसान भाइयों, जब हम अधिक से अधिक रासायनिक उर्वरक का प्रयोग करते हैं, उदाहरण के लिए डीएपी, यूरिया या एनपीके या सल्फेट, फॉस्फेट, पोटाश, जो भी रासायनिक उर्वरक का प्रयोग करते हैं, हमारी जो मिट्टी होती है वह तो एक्सेप्ट कर लेता है, लेकिन हमारे आने वाली जो भी फसलें हम उगाते हैं वह एक्सेप्ट नहीं करता, क्योंकि हमारी मिट्टी धीरे धीरे वह ख़राब हो जाता है। क्योंकि जो भी हम रासायनिक उर्वरक का प्रयोग करते हैं उसमें अधिकतर केमिकल से बनी होती है, जिस कारण से हमारी मिट्टी धीरे धीरे बंजर हो जाता है। तो किसान भाइयों, जब भी हम फसल नेक्स्ट फसल लगाते हैं तो इस प्रकार से हम अगर रासायनिक उर्वरक का प्रयोग करते रहते हैं तो हमारी फसलों पर दुरुपयोग प्रभाव पड़ता है, जिसका कारण यह झुलसा रोग भी है। अब जानेंगे किसान भाइयों के मौसम का परिवर्तन। मौसम का परिवर्तन जब धीरे धीरे पंद्रह से पच्चीस डिग्री आलू का तापमान होना अनिवार्य होता है, जो कि पंद्रह से पच्चीस डिग्री अगर हमारे आलू की फसल को मिलती है तो अच्छा और स्वस्थ और अधिक उत्पादन देता है। इससे अधिक हमारे जो आलू का फसल होता है उसमें तापमान मिलती है, जैसे पच्चीस से तीस, पैंतीस या चालीस मेरे फसलों पर टेम्परेचर मिलती है तो हमारी जो आलू का पत्तियाँ होता है, तना होता है, कमज़ोर हो जाता है और इससे झुलसा रोग या अन्य रोग देखने को मिलती है। या तो अधिक टेम्परेचर का गिरावट होना, जैसे अभी का मौसम है कि तापमान में अधिक गिरावट हो रही है, जिस कारण से भी यह लक्षण देखने को मिलती है। तो किसान भाइयों, ये दो कारण थे। अब तीसरा कारण है कि बैक्टीरियल और फंगस का अधिक प्रकोप। बैक्टीरियल और फंगस का अधिक प्रकोप, जैसे हम किसान भाई स्वस्थ पौधा रहता है तो किसान भाई थोड़ी सी खर्च करने के लिए या तो दवा का छिड़काव नहीं करते, स्वस्थ पौधा रहता है उस समय। और जब हमारी फसलों पर बीमारी लग जाती है तो हज़ारों रुपया खर्च कर देते हैं। लेकिन किसान भाइयों को आज यह जानकारी देना चाहता हूँ कि जब आपकी फसल शुरुआत पर रहे उसी समय से फंगस और बैक्टीरियल दवा का प्रयोग करना चाहिए। इससे होता है कि हमारी फसलों पर कोई भी बैक्टीरियल या तो फंगस रोग नहीं लगता, इससे हमारी फसलें सुरक्षित रहती है। किसान भाइयों, अब जानेंगे कि अगर हमारी जो आलू की फसल पर झुलसा रोग लग गया तो कैसे झुलसा रोग को नियंत्रित करें, रोकथाम करें। तो पहला कारण है कि सबसे पहले रोग लगे हुए पौधों को उखाड़ लें और कहीं दूर स्थान पर गड्ढा खोदकर मिट्टी से ढक दे या उसे दफना दे। इससे होता है कि रोग पौधे हटने पर दूसरे पौधों पर यह बीमारी तेज़ी से नहीं फैलता है। अब दूसरा कारण है कि कॉन्टैक्ट फंगिसाइड और कॉन्टैक्ट इंसेक्टिसाइड दवा का छिड़काव करें। इससे होगा कि आपकी जो फसलें पर यह रोग लगी होगी तो तुरंत आपका ये दवा से कंट्रोल होगा।
तो किसान भाइयों, कॉन्टैक्ट फंगिसाइड दवा है इंडोफिल एम पैंतालीस और कॉपर ऑक्सीक्लोराइड, ये दो दवा है। इसके अलावा और कॉन्टैक्ट फंगिसाइड दवा है, उसका भी छिड़काव कर सकते हैं। तो कॉन्टैक्ट फंगिसाइड दवा इंडोफिल एम पैंतालीस तीन ग्राम पर लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे करें और इसके साथ tagmycin जो एंटीबायोटिक दवा है उसका भी मिलाकर आप छिड़काव करें। ये दो दवा का अगर दो बारह छिड़काव करते हैं तो आपका जो भी झुलसा रोग होती है उसे आप पूरी तरीके से नियंत्रित पाएंगे। अब दूसरा है कि कॉन्टैक्ट इंसेक्टिसाइड दवा जैसे थाइमेथोक्सम पच्चीस प्रतिशत पाँच ग्राम पंद्रह लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे करें तो इससे जो भी रस चूसक कीट होती है आप उसे नियंत्रित पाएंगे। अब किसान भाइयों, जब हमारी पौधा स्वस्थ रहे उस समय पौधा पर झुलसा रोग ना आए, इसके लिए हमें क्या करना है? तो सबसे पहले जब हमारी पौधा स्वस्थ रहे उस समय पौधों पर माइक्रोन्यूट्रिएंट्स सूक्ष्म पोषक दवा का छिड़काव करें। इससे होगा कि पौधों पर बीमारी से लड़ने में मदद मिलती है। और दूसरा है कि रस चूसक कीट और सिस्टेमिक फंगिसाइड और सिस्टेमिक इंसेक्टिसाइड दवा का छिड़काव करें। सिस्टेमिक इंसेक्टिसाइड और सिस्टेमिक फंगिसाइड दवा का छिड़काव इसलिए करना है कि आपकी जो स्वस्थ पौधे होती है उस समय आप इसका छिड़काव करते हैं, स्प्रे करते हैं तो आपकी फसलों पर तना, पत्तियां और जड़ें सभी तरफ इसका असर, दवा का असर देखने को मिलता है। इससे आपकी जो भी बाहर से फंगस या बैक्टीरियल का आने का चांस होगा उसे आप नियंत्रित पाएंगे और आपका जो झुलसा रोग या अन्य रोग भी आने का संभावना रहेगा उसे आप नियंत्रित पाएंगे। तो किसान भाइयों, जब भी आप फसल लगाते हैं तो अधिक से अधिक गोबर खाद का प्रयोग करें, और कम रासायनिक उर्वरक का प्रयोग करें, उसके स्थान पर जैविक खाद का प्रयोग करें। और किसान भाइयों, खेतों का साफ सफाई रखें और सही समय पर आप कोई भी फसल, आलू या कोई भी फसल लगाएं तो सही समय पर लगाएं। इससे होता है कि आपका जो भी आलू होती है या अन्य फसल होती है उससे अच्छा उत्पादन भी मिलता है और अच्छा रेट भी प्राप्त होता है। किसान भाइयों, आज का ये जानकारी आपको कैसी लगी? अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आने वाले नेक्स्ट वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि दूसरे किसान को भी ये जानकारी मिल सके। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।